दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Riderpatel blog पर। आज हम आपके लिए एक ऐसा बिजनेस आइडिया लेकर आए हैं दोस्तों, जिसको आप अगर शुरू करेंगे ना तो शुरुआत से ही आपको बहुत अच्छी बेनिफिट होगी। इसमें आपको ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता है और घर से ही इस काम को आप कर सकते हैं। और इस बिजनेस को करने में आपको मैन पावर लगेगा, लेकिन आप अपना परिवार वाले लोग मिलकर भी इसको शुरू कर सकते हैं। आज का वीडियो काफ़ी अमेजिंग है। मैं अभी से कहता हूं कि वीडियो को लाइक करें और शेयर कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि वीडियो की भावना में आकर फिर आप भूल जाएंगे वीडियो को लाइक करना, तो अभी से कर दीजिए। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे वाला निशान दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर होता क्या है ना कि हर एक परिवार को अपना गुजारा करने के लिए, हर एक आदमी को खर्चा चलाने के लिए किसी न किसी प्रकार का बिजनेस तो करना ही पड़ता है। फिर चाहे नमकीन का हो, फिर चाहे होटल का हो, फिर चाहे नौकरी हो, या फिर चाहे किसी भी प्रकार का कपड़े का व्यवसाय। बहुत सारे ऐसे व्यवसाय हैं जो करना ही पड़ता है। बिना काम के कोई भी आदमी की अपनी इनकम नहीं होती है तो अपना खर्चा भी नहीं चला पाता है। तो दोस्तों आज हम आपको इस पॉइंट्स के बारे में बता रहे हैं कि राजस्थान की बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं और बहुत ज़्यादा हर एक परिवार में इसको मिलकर बनाया जाता है। और बहुत जगह ऐसा है कि इसको बनाकर किलो के हिसाब से सेल भी करते हैं कच्चा माल। और जब इसको फ्राई करके लोग खाते हैं तो भी मज़ा आता है। हर एक प्रकार के खाने के साथ इसको खा सकते हैं और होली के सीज़न में तो ये बहुत ज़्यादा खाया जाता है और हर घर में बनाया जाता है और रेगुलर इसका बिजनेस मार्केट में चलता ही है। दोस्तों हम बात कर रहे हैं khichiya papad की। ये khichiya papad का बिजनेस बहुत ही ट्रेडिशनल बिजनेस है और इसे आप शुरू कर सकते हैं। मात्र आप हज़ार रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं लगेगा। चार आइटम लगती हैं। सबसे पहला मैदा लगता है, दूसरा इसके अंदर एक पापड़ का सोडा आता है, नमक लगता है और पानी। और आपको कुछ भी एडिशनल ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें इसमें आपको घरेलू जो बर्तन होते हैं उसी बर्तनों से आप शुरू कर सकते हैं और घर के परिवार के सदस्य मिलकर इसको शुरू कर सकते हैं। प्रतिदिन आप इसका 10 किलो का khichiya papad बना सकते हैं और प्रतिदिन मार्केट में इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड भी है। तो आप इस बिज़नेस को करेंगे ना तो बहुत सारा आपको बेनिफिट होगा। अब आती है सबसे पहले दोस्तों मैं बता देता हूँ कि इस बिज़नेस को करने के लिए आपको क्या करना होता है। सबसे पहले तो पाँच किलो, मैं आपको पाँच किलो के हिसाब से बता देता हूँ। पाँच किलो तो मैदा लेना है। यहाँ पर साथ में आप वीडियो देख लीजिए चल रहा है ताकि आप थोड़ा प्रैक्टिकल भी समझ जाए। पाँच किलो मैदा लेना है और इस मैदे को आपको क्या करना है, आ, एक बर्तन में लेना है। बर्तन में लेकर इसके अंदर जो मसाले हम बता रहे हैं वो डालने हैं। जैसे पाँच किलो मैदा, पाँच किलो में सौ ग्राम आपको पापड़ खार सोडा डालना है पापड़खार सोडा जो होता है ना, इसके बारे में मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। पापड़खार सोडा, मीठा सोडा, खाने का soda, baking soda, baking powder सब अलग-अलग होते हैं। और khichiya papad को बनाने के लिए या फिर उड़द दाल के पापड़, मूंग दाल के पापड़ को बनाने के लिए आपको पापड़ खार सोडा ही काम आएगा। नॉर्मली किराना दुकान पे मिल जाता है और अगर नहीं मिलता है तो सबसे पहले आप अमेज़न पर, ऑनलाइन साइट पर भी पापड़ खार अवेलेबल है। तो पहले आपको पापड़ खार सोडा लेना है, उसके बाद में ही इस काम को शुरू करना है, क्योंकि पापड़ खार नहीं रहेगा उसकी जगह आप दूसरा सोडा यूज़ करेंगे तो सही तरीके से बता दूं तो ये बनेगा ही नहीं, ये उस तरीके से फूलेगा नहीं। इसलिए पापड़ खार सोडा होना डेफिनेटली ज़रूरी है। तो पापड़ खार सोडा आपको लेना है पाँच किलो में सौ ग्राम, वहीं साथ में ऐड कर देना है सौ ग्राम नमक, ठीक है। इसके बाद में एक लगभग पाँच किलो के लिए कम से कम दस से बारह पंद्रह लीटर पानी गर्म कर दो। एक बड़ी सी कढ़ाई में या किसी बर्तन में पाँच किलो सॉरी पंद्रह किलो पंद्रह लीटर पानी गर्म कर दो। उस पानी के अंदर ही आप एक मेथी का पोटला, एक कपड़ा ले लो, कपड़े के अंदर मेथी का दाना बांध कर डाल दो ताकि मेथी की खुशबू से पापड़ का स्वाद अच्छा आएगा। तो आपको ये प्रोसेस कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में आपको मैदा जो मिक्स किया है, अजवाइन वगैरह जो मसाले मिक्स किए हैं, उसके अंदर उस गर्म पानी को डालना है। गर्म पानी को डालने के बाद उसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। तब तक मिक्स करना है कि जब तक वो पूरा मिक्स ना हो, कहीं भी सूखा मैदा दिखना नहीं चाहिए, ठीक है ना। पूरा मिश्रण लगने के बाद दोस्तों इसको लगभग दस मिनट के लिए रख देना है। दस मिनट बाद में दोस्तों क्या होता है ना कि मिश्रण थोड़ा ठंडा हो जाता है। ठंडा होने के बाद इस मिश्रण को वापस बड़ी बड़ी बॉल्स बना के उसका पेड़ा बनाते हैं। पेड़ा बना के कढ़ाई में रखना है। कढ़ाई के अंदर नीचे आप थोड़ी प्लेटें रख दो, जैसा अभी हम बता रहे हैं वैसा प्लेटें रख दो, ताकि इसको वापस पकाएंगे तो ये नीचे से चिपकेगा नहीं, जलेगा नहीं। और ऐसा करने के बाद इसको वापस भट्टी पर, आपके पास बड़ी स्टोव है तो स्टोव पे रख दो और इसको लगभग आधे घंटे तक पकने के लिए छोड़ दो। इसको पकाने का जो तरीका है ना वो आप देख लीजिए, यहाँ पर हम बहुत मेहनत कर रहे हैं और इतनी मेहनत आपको भी करनी है। जितनी अच्छी मेहनत से करेंगे ना उतना ही अच्छा फ़ायदा आपको होगा। अच्छे से इसको रख देना है कढ़ाई में पूरा, इसके अंदर गर्म पानी डाल देना है, ऊपर से कपड़ों से ढककर ऊपर से बड़ा ढक्कन लगा के इसको छोड़ देना है आधे घंटे के लिए भट्टी स्टार्ट करके। आधे घंटे बाद में ये बढ़िया से पक जाएगा, अंदर से जाली हो जाएगी। उसके बाद में होता है मेन काम शुरू, इसको बेलने का काम। तो khichiya papad को बेलने के लिए वो आपको बेलन से नहीं बेलना है, इसको हमें दबाना पड़ता है। नीचे चकला रखना है, ऊपर से दबाना है।
तो इसका जो प्रोसेस है आप कंटिन्यू देख सकते हैं। और इसको पूरी विधि, पूरी विधि को समझने के लिए राइडर पटेल चैनल पर हमने वीडियो अपलोड कर दी है और वहाँ पर तो बढ़िया चल रही है वो वीडियो, तो उसको भी आप जाकर देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अब दोस्तों बात आती है कि ये पापड़ को बेल कर सुखा दिया हमने। सुखाने के लगभग एक दिन बाद में अगर अच्छी धूप होती है तो पाँच छः घंटे में ही सूख जाता है। और उसके बाद में इस पापड़ खींचे को हमें एक कपड़े में बांध कर नीचे आप घर पे ले लेना है और एक पीस आप सैंपल के तौर पर फ्राई करके देख लो। इसको फ्राई करने के लिए तेल लेना है कढ़ाई में थोड़ा और फिर तेल को अच्छा गर्म करना है, एकदम हाई फ्लेम पर गर्म करना है। गर्म करके जिस तरीके से हम फ्राई कर रहे हैं ना, उसी तरीके से आपको इसे खुरपी लेना है और इस तरीके से उसको फ्राई करना है, जिससे ये क्या होता है ना, ज़्यादा बड़ा साइज में फैल जाता है। <laughs> ऐसा फैलने से क्या होता है ना, कस्टमर भी अच्छे से लेता है। और एक खींचिया को जो दुकानदार बेचते हैं ना फ्राई करके, उसके ऊपर टमाटर, मिर्ची, कांदा, प्याज वगैरह सब मसाले डालकर तीस से चालीस रुपये लेते हैं। और वो होता कितने का है? पाँच रुपये का, पाँच रुपये का भी नहीं। तो इतनी कॉस्टली क्यों होता है एक पापड़? क्योंकि उसकी रेट इसलिए कॉस्टली है कि उसको बनाने में मेहनत लगी है। आप इसकी शिद्दत से मेहनत से काम करेंगे ना तो एक पीस का तीस से चालीस रुपये आप ले सकते हैं। साथ ही साथ एक किलो के मैदे में बहुत सारे khichiya papad बनते हैं और आप तीस रुपए के हिसाब से भी दस भी बेचेंगे ना तो तीन सौ रुपये तो आपके ऐसे हो गए। और अगर आप कच्चा माल यानी खाली खिचिया आपको बिना फ्राई किए ही किलो बेचते हैं तो तीन सौ रुपये किलो ऐसे भी बिकते हैं। तो दोस्तों इस बिजनेस को करने के लिए आपको ज़्यादा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं। मैं कहता हूँ ना, हज़ार रुपये में काम आपका शुरू हो जाएगा, मात्र हज़ार रुपये में। आज से ही आप काम शुरू कर दो, कल आपका देखो आपका रिजल्ट क्या आता है। मैं गारंटी के साथ कहता हूं दोस्तों, क्योंकि ये बिजनेस इतना बढ़िया है ना दोस्तों, जिस प्रकार से मार्केट में नमकीन बिकती है ना, वैसे ही khichiya papad भी बिकता है। Khichiya papad को सिर्फ फ्राई करके ही नहीं, इसको अंगार पर सेक कर भी खाया जाता है, तब भी ये बहुत मस्त लगता है। इसके ऊपर बटर लगाकर मिर्ची, प्याज, नींबू और अलग-अलग मसाले डालकर चीज़ बटर भी डालते हैं लोग तो, और इतना लजीज इसको बना देते हैं कि ये पिज्ज़ा के रूप में बिकते हैं। जैसे पिज्ज़ा होता है ना वैसे ही बिकता है पचास रुपए तक। इतना ट्रेडिशनल इसका स्वाद है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। दोस्तों इस बिज़नेस में आपको सबसे बड़ा मुनाफा बताता हूँ कि आपको कोई दुकान लेने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने घर पर ही कर सकते हैं। घर की छत के ऊपर इसको सुखा सकते हैं। घर पर अगर आप लकड़ी चूल्हा जलाते हैं तो लकड़ी आपको एकदम सस्ते में मिल जाती है। और अगर आप गांव देहात में हैं तो, तो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन है, क्योंकि आपको कोई जगह नहीं लेनी होगी, आपको ज़्यादा खर्चा नहीं करना होगा। घर का पानी, मसाले सब कुछ घर का। आपको लाना क्या है बाहर, बाहर से सिर्फ मैदा लाना है, पापड़ का सोडा लाना है, तो वो कितने का होता है? मैदा तीस रुपये किलो है। और आप इससे इतना कमा सकते हैं कि कम बजट में अच्छी उड़ान भर सकते हैं। तो आज ही शुरू करें, ज़्यादा देर न करें, ठीक है ना। वीडियो में कमेंट करें कैसा लगा, लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ढेर सारी वीडियोस रेगुलर आपके लिए हम लेकर आते रहेंगे। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, वीडियो को लाइक और शेयर करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे नई वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।